Hello my dear students, welcome back. Now you are watching my channel Everyday English Grammar and Composition. So today I am going to start test paper first of class first. ये हमने कई दिन पहले से ही स्टार्ट किया हुआ था, लेकिन बीच में छूट गया था, तो अब दोबारा से ही इसको स्टार्ट कर रहे हैं और कंप्लीट भी करेंगे। आई होप आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली हो इस चैनल से और इस पब्लिकेशन से भी। तो देखते हैं दोबारा इसी को स्टार्ट करते हैं। टेस्ट पेपर आपका सारे चैप्टर से और जितनी भी वर्कशीट हो चुकी है उसी से रिलेटेड है और उसी के बेस के ऊपर है। जितने चैप्टर हो चुके हैं वो सारे के सारे रूल इसी के अंदर ही अप्लाई होंगे। तो करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट में दिया हुआ है filling the blanks with suitable naming words from bracket. Bracket में से हमने सिलेक्ट करने हैं, आपको दो दो ऑप्शन दिए हुए हैं और नेमिंग वर्ड को। नेमिंग वर्ड का मतलब क्या होता है? नाउन। नाउन्स मीन क्या होता है? संज्ञा। और संज्ञा कौन सी होती है? इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं सबका नेम है, जिस जिस वस्तु का नेम है, जिस चीज़ का नेम है, वही आपका नाउन है। मतलब कि हमारे टाइम में बहुत बड़ी डेफिनेशन होती थी नाउन की, लेकिन आज के टाइम में और Class-1st के बच्चों के लिए छोटी सी डेफिनेशन ही ठीक है। Naming words are called noun, कि नेमिंग वर्ड को ही नाउन कहा जाता है। तो फर्स्ट में है I need to buy a, कि मुझे किस चीज़ की ज़रूरत है। तो यहाँ आ जाएगा स्वेटर। क्यों स्वेटर करना है हमने? यहाँ पर दिया हुआ है फॉर द विंटर, सर्दियों के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत होगी? स्वेटर की। सेकंड है a rabbit lives in a hutch, तो जो उनसे खरगोश होते हैं वो कहाँ रहते हैं? हच में। थर्ड है a lion lives in a den. Den क्या होती है? आप लगा लो एकांत आश्रय लगा लो, या फिर बिल्कुल डिक्शनरी में वर्ड ढूंढे तो उसका मतलब होता है मांद। ठीक है, लोयंस कहाँ रहते हैं? मांद में। फोर्थ हो जाएगा we went to a dash last evening to see a play. Play देखने के लिए हम कहाँ गए थे? थिएटर में। अगर मूवी होता तो हम जाते सिनेमा में। फिफ्थ है a dash looks after sick people in a hospital. Hospital में कौन देखभाल करता है हमारी? तो वो आ जाएगा नर्स। और अगर स्कूल में टीचिंग की बात आए तो आ जाएगा टीचर। लास्ट अब Paul is baking a cake. Cake किस में बेक कर रही है वो? ओवन आ जाएगा यहाँ पे, ओवन में वो बेक कर रही है। और ए पार्ट हो गया हमारा। अब चलते हैं बी पार्ट पे, और इसको सब्सक्राइब करके अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करना ताकि औरों की भी हेल्प हो सके। और इसमें दिया हुआ है choose the correct words from bracket, brackets and filling the blanks. ये भी हमने वैसे ही फिल करना है, लेकिन अब इसका थोड़ा सा सिनेरियो अलग हो जाएगा। यहाँ पर ना आपको फिल करने होंगे अकॉर्डिंग टू सिंगुलर और अकॉर्डिंग टू प्लूरल, प्लूरल। ठीक है, प्लूरल में जैसे एस या फिर हम ई एस लगा देते हैं, बहुवचन, मतलब कि वन टू मैनी, मतलब कि एक से ज़्यादा, एक अनेक वाले, एक वचन बहुवचन वाले।
फर्स्ट है मारिया हैज़ थ्री, अब यहाँ पे तीन आया, तीन आया ना, तो यहाँ पर क्या बुक की जगह क्या आ जाएगा, बुक्स आ जाएगा, क्योंकि ज़्यादा के साथ ना एस या ई एस लगता है, ठीक है। फिर है आई हैव वन, वन है तो क्या आएगा, सिर्फ पेंसिल आ जाएगा। और थर्ड है देयर आर फाइव, अब ये फाइव ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, पियर्स, मतलब कि, अ, नाशपतियाँ इन द ब्रैकेट, पाँच हैं उसकी बास्केट में, टोकरी में। फोर्थ है वी हैव टू, अब टू है, वन से ज़्यादा होते ही एस या ई एस आएगा, प्लूरल में चेंज हो जाएगा, बहुवचन में हो जाएगा, एक से अनेक हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा एग्जाम्स। फिर there is only one cookie in the jar, jar के अंदर क्या पड़ी है, सिर्फ एक ही कुकी पड़ी है, दो होती तो आप कुकीज़ कर देते हैं। सिक्स है there are many flowers in the garden, garden के अंदर बहुत सारे हैं तो ऐसा लगेगा, नहीं तो एक ही होता फ्लावर। अब हम करेंगे इसका C part, complete the sentences with suitable pronoun. Pronoun use करने, प्रोनाउंस मीन्स होता क्या है, वो तो है हमारा सर्वनाम, और सर्वनाम कब यूज़ किया जाता है, रिपीटिशन को कम करने के लिए। अगर एक ही पैसेज में, एक ही लेसन में बार बार उस व्यक्ति का, उस चीज़ का नाम आ रहा है, तो हम उसकी जगह he, she, it, them, they, their, his, her ऐसे लगाना स्टार्ट कर देते हैं। यह, वह, उसका, तेरा, मेरा, ऐसे वैसे जो भी है, संकेत देने लग जाते हैं। फर्स्ट है रागिनी एंड आई, यहाँ पर हो गए दो इंसान, Ragini and I are friends, okay. तो ये हम क्या कह देंगे, वी, वी का मतलब क्या होता है, हम। We go to the same school. Next one is my car is two years old, मेरी कार जो सी है वो दो वर्ष पुरानी है। अब जो सी निर्जीव वस्तुएं होती है ना, उसके लिए क्या आता है, इट, इट आ जाएगा। नेक्स्ट है can you tell me where the library is, कि क्या मुझे आप बता सकते हो कि लाइब्रेरी कहाँ है। नेक्स्ट है अलीशा लाइक्स टू ड्रॉ, उसको अच्छा लगता है। अभी अलीशा है, अलीशा की, अ, प्रोनाउन यूज़ करेंगे क्योंकि रिपीटेशन को कम करने के लिए ही हम यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे शी आ जाएगा। लड़का होता तो ही आता, क्यों एक ही वाक्य में एक ही चीज़ को बार बार नहीं कहना चाहिए। फिफ्थ है this is our dining room, ये हमारा डाइनिंग रूम है और we have our meals here every day, और हम यहाँ पर खाना हर रोज़ लेते हैं। सिक्स्थ हो जाएगा Surabhi is six year old, अब दोबारा सुरभि नहीं लिखेंगे तो यहाँ क्या कर देंगे, she, she studied in Class-1st। वैसे भी according to rule, according to government six, uh, six year का बच्चा ही Class-1st में एडमिशन ले सकता है। सेवन्थ हो जाएगा वी मस्ट प्लांट ट्री, हमें प्लांट लगाने चाहिए और they keep the earth cool and green, जो से हमारी धरती को ये ठंडा रखते हैं और ग्रीन रखते हैं। अंग्रेज़ों की तरह नहीं करना है कि पाँच जून को जा करके खड़े हो जाएंगे, ये लो भाई हमारा पर्यावरण दिवस मना रहे हैं। पाँच जून को इतनी गर्मी होती है तब रहने दिया करो, जब बरसात का मौसम होता है ना तब बनाया करो, वो अंग्रेज़ों की तरह मत चला करो क्रिसमस डे आ गया, ये आ गया, वो आ गया। तो चलिए, थैंक यू।